नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब जने। suryanagari unique law classes के यूट्यूब चैनल पर मैं आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। बात करते हैं हम यहाँ पर आज Indian Evidence Act की। Indian Evidence Act के अंदर हम कुछ टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे कि एविडेंस एक्ट में किन चीज़ों को देखा जा सकता है और एविडेंस एक्ट में किन चीज़ों को नहीं देखा जा सकता है। ऐसे क्या है कि Indian Evidence Act इतना छोटा होने के बाद भी इतना टफ लगता है। क्या कहा? Indian Evidence Act इतना छोटा होने के बाद भी इतना टफ क्यों लगता है, क्यों उसको इजीली याद नहीं किया जा सकता है? इसमें आखिर ऐसी क्या टेक्निक है जो हम नहीं समझ पाते? Indian Evidence Act को ध्यान से देखने के लिए एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि हमें अपना इंटरप्रिटेशन नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही आपने एविडेंस एक्ट में अपना इंटरप्रिटेशन किया वैसे ही आपके क्वेश्चन जो सही होने हैं वो गलत हो जाते हैं। तो देखिए कितना छोटा सा एक्ट है, एकदम छोटा सा एक्ट है, जिसके अंदर आपने 1872 का सबसे अच्छी बात है एक्ट नंबर ये 1 ही है, ठीक है। टोटल इसके अंदर 167 सेक्शन है और टोटल चैप्टर कितने हैं इसके अंदर 11। अब यहाँ पे क्या कि इस 11 चैप्टर के लिए इसके लिए 3 पार्ट बनाए गए। अगर आप 3 पार्टों को ढंग से देखेंगे तो हर पार्ट एक दूसरे के बारे में बताता है। सबसे पहला बताता है रेलेवेंसी होनी चाहिए। अक्सर जब मेरे को कॉल करते मैं कहती हूँ देख रेलेवेंट क्वेश्चन होगा तो मैं रिप्लाई करूंगी, रेलेवेंट क्वेश्चन नहीं होगा तो नहीं करूंगी, क्योंकि हम सब कानून के ज्ञाता हैं और हमें एविडेंस एक्ट सिखाता यही है, क्या होनी चाहिए? रेलेवेंसी। तो आता है रेलेवेंसी होनी चाहिए। कहाँ से कहाँ तक आता है? 1 to 55। इस रेलेवेंसी के लिए क्या करना पड़ेगा? प्रूफ देने पड़ेंगे। क्या करने पड़ेंगे? प्रूफ देने पड़ेंगे। तो ये आ गया आपके पास प्रूफ। कैसे देंगे? 56 से लगाकर 100 तक दिया। अब आया आपके पास burden of proof. Burden of proof की क्या बात आती है? तो बर्डन ऑफ प्रूफ का आ जाता है हमारे पास। कैसे करेंगे? तो हम एविडेंस ले लेंगे। एविडेंस की हम बात करते हैं तो कैसे किया जाएगा? तो एविडेंस आपको कोर्ट में प्रोड्यूस करने पड़ेंगे, then examination की जाएगी 101 से 167 तक। तो जब इतने छोटे से इसके 3 पार्ट हैं, 3 पार्ट को इन्होंने आपको 11 चैप्टर में डिफाइन किया है और 11 चैप्टर को 167 सेक्शन में किया है, तो भी क्यों ये याद नहीं होता? कहाँ आके कमियां हो रही हैं? इसको कैसे पढ़ा जाए ताकि एविडेंस एक्ट का क्वेश्चन गलत ना हो। आप किसी भी जुडिशरी के एग्जाम में जाएंगे, आप देखिएगा एविडेंस एक्ट का जो बर्डन होता है आपके पास, जो प्रायोरिटी होती है इसकी, वो होती है कितनी, मिनिमम मैक्सिमम कितने क्वेश्चंस हो सकते हैं? तो हो सकते हैं 15, 10, 12, इतने तो कम से कम मिलेंगे ही मिलेंगे। तो क्या करें? तो यहाँ पर हम बात करते हैं फैक्ट्स की। एक फैक्ट है, एक फैक्ट इन इशू है, फैक्ट इन इशू, और एक हमारे पास रेलेवेंट फैक्ट है।
एक हमारे पास तथ्य है, एक हमारे पास विवादक तथ्य है और एक हमारे पास सुसंगत तथ्य है। पूरी कहानी इन तीनों पे टिकी हुई है, बट इन तीनों के साथ एक और हमारे पास है, वो आता है असंगत तथ्य। कौन आता है हमारे पास? असंगत तथ्य, इररिलेवेंट फैक्ट। कौन आ गया हमारे पास? Irrelevant fact. तो ये भी एडमिसेबल है, ये भी एडमिसेबल है, बट ये एडमिसेबल नहीं है। तो ये असंगत तथ्य को कहते हैं हम, सॉरी, इनकंसिस्टेंसी। इनकंसिस्टेंसी तो ये भी हमारे पास क्या आता है? Inconsistency of fact. Sorry ना, इसको थोड़ा सा ठीक करते हैं। तो हमारे पास कितने फैक्ट हो गए? चार, रेलेवेंट, इररिलेवेंट फैक्ट और इनकंसिस्टेंसी। एक हमारे पास आता है इररिलेवेंट फैक्ट, उसे कहते हैं हिंदी में विसंगत। क्या कहते हैं? विसंगत। ये हमारा क्या नहीं होता है, ये हमारा एडमिसेबल नहीं होता है। तो क्या कहा कि फैक्ट्स है, फैक्ट्स में से निकलता है हमारे पास फैक्ट इन इशू, यही हमारे लिए मेन होता है, इसके बिना कोई मतलब नहीं है। ये होगा तभी आपके पास राइट आता है सू करने का, ये सू को राइट देता है आपको क्रिएट करने का। बट ये जो है ये सिर्फ सपोर्टिव है, क्योंकि रेलेवेंट फैक्ट अपने आप में कोई प्रोसीडिंग स्टार्ट नहीं करवाता। तो प्रोसीडिंग स्टार्ट कौन करवाता है? प्रोसीडिंग स्टार्ट जो है वो आपका फैक्ट इन इश्यू कराता है। कैसे पता चला? ऑर्डर नंबर 14 ऑफ CPC, वो भी कहता है जब फैक्ट इन इश्यू की हम बात आती है, इश्यू फ्रेम करने होते हैं तो टू टाइप के करते हैं, एक लॉ पॉइंट ऑफ व्यू से और एक फैक्ट पॉइंट ऑफ व्यू से। यानी हमारा जो कोर्ट है वो भी जब इश्यू फ्रेम करता है तो दो चीज़ों को लेके चलता है। एक चीज़ होती है हमारे पास जो आती है फैक्ट और दूसरी आती है हमारे पास लॉ। तो ऑर्डर नंबर 40 ऑफ CPC बताता है, तो fact in issue very important है। तो फिर फैक्ट्स क्या हैं? फैक्ट अक्सर आपने लोगों को सुना होगा, इनफैक्ट ऐसा हुआ, इनफैक्ट वैसा हुआ, अक्सर हमने लोगों को कहते हुए सुना है। और फैक्ट जैसे ही मैं कहती हूँ कि टेबल पर बुक है और सामने वाला कहता नहीं है, तो एक जना जो है किसी चीज़ को एडमिट करता है और दूसरा जैसे उस चीज़ को डिनाई करता है, तो हम लोगों के बीच में क्या आ जाता है? Fact in issue. अब उसको आपको कैसे साबित करना है, तो उससे रिलेटेड आप जो कोई भी एविडेंस देंगे वो एविडेंस तभी एडमिसेबल होंगे जब वो रेलेवेंट हो। क्या होनी चाहिए? रेलेवेंट। इस रेलेवेंट फैक्ट का भी हमारे पास आता है एक एक्सेप्शन, जो क्या कहता है? इनकंसिस्टेंट। क्या बोलता है? Inconsistent fact. अगर इनकंसिस्टेंट फैक्ट है फिर भी वो हमेशा एडमिसेबल होगा। क्या वर्ड यूज किया मैंने? एडमिसेबल होगा। तो हमारे पास फिर से दो सवाल आ गए, एडमिसेबल और इनएडमिसेबल, ग्राह्य और अग्राह्य। कब हमारे फैक्ट जो है एडमिसेबल माने जाएंगे और कब हमारे फैक्ट not admissible लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं इसको? Not admissible.
कब एडमिसेबल नहीं माने जाएंगे। तो यहाँ पर आता है एडमिसेबल और not admissible की ग्राह्य और अग्राह्य। जो वर्ड मैंने बोला है ग्राह्य और अग्राह्य, ये दोनों शब्द आपके हिंदी के विलोम शब्द हैं और जो राजस्थान जुडिशरी का एग्जाम देता है उसके हिंदी में आता रहता है, तो ये आपको हिंदी में भी पता होना चाहिए। तो अक्सर एविडेंस एक्ट की एक लाइन जो आपने सुनी है और आपको पता भी है कि all admissible facts are relevant but all relevant facts are not admissible. सुना है? कहाँ बताता है ये बात? ये बात बताता है आपके पास section number 5 read with section number 136। जो सेक्शन नंबर 5 रीड विथ 136 है उसके लिए फैक्ट्स पता होना चाहिए, रेलेवेंट फैक्ट्स पता होना चाहिए, फैक्ट इन इश्यू पता होना चाहिए, इनकंसिस्टेंसी ऑफ फैक्ट पता होना चाहिए और इरेलेवेंट फैक्ट पता होना चाहिए। इन सबको पढ़ने के लिए हमें कौन कौन सा सेक्शन है जो अच्छे से पता होना चाहिए? 5 to 55, 121 से 131, ठीक है। ये दो ऐसे फैक्ट हैं जिनको ये दो ऐसे सेक्शंस हैं जिनको ये पता, उनको सब कुछ पता है। तो इनको पढ़ने के लिए, इनको अधिक सीखने के लिए आप यूनिक law classes ज्वाइन कर सकते हैं। तो जब आपने ये चीज़ सीख ली तो Indian Evidence Act के लिए आपके पास जो भी क्वेश्चंस हैं मिनिमम इसके किसी भी एग्जाम में जाएंगे तो मिनिमम 8 to 9 मिलेंगे, लेकिन मैक्सिमम 15 भी हो सकते हैं। इसके अलावा केस लॉज होते हैं जो इससे जुड़े हुए होते हैं, तो एविडेंस एक्ट पढ़ने के लिए कुछ केसेस को भी हमें ध्यान रखना है। एविडेंस एक्ट को बहुत अच्छे से क्लियर करने के लिए आपके हाथ में आपकी crpc मजबूत होनी चाहिए और साथ ही साथ आपके हाथ में आपके पास आईपीसी भी मजबूत होनी चाहिए। बट इतना ही नहीं, क्योंकि Indian Evidence Act किस में आता है? सिविल मैटर में भी आता है, और जब सिविल में आता है तो 95 से 100 भी हमें पूरा याद होना चाहिए, क्योंकि वो हमें बताता है कि ओनली सिविल मैटर के लिए मैं अप्लाई होऊंगा और उसके लिए किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो राजस्थान जुडिशरी में आप देखेंगे कि Indian Evidence Act criminal part में भी है और सिविल पार्ट में भी है, यानी दोनों पार्टों को देखा जा सकता है। अधिक जानकारी के लिए क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। आपने देखा होगा अभी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों क्लासेस अवेलेबल हो गई हैं, दोनों में प्रॉपर वे में गाइड मिलती है, साथ ही साथ टेस्ट सीरीज भी उसमें अवेलेबल है। तो आप इन सब के लिए कॉल कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अभी ऑनलाइन क्लासेस के लिए फिर से डेमो स्टार्ट हो रहे हैं हमारे यहाँ पर 18, 19 और 20 जनवरी को आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।